Hi everyone, myself is Umar Alyani and in today's video we are going to learn how we can add dataset schema markup to our website pages. अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर database लाइक एक्सेल, CSV या कुछ भी किसी तरह के टेबल्स पड़े हुए हैं तो आप किस तरह से उनको schema markup दे सकते हैं। और जब आप अपनी वेबसाइट के उन Pages के अंदर डेटा सेट schema markup को शामिल करेंगे तो आपकी वेबसाइट के Pages गूगल के फीचर स्निपेट्स के अंदर शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। सो, इसको कैसे प्रैक्टिकली अप्लाई करना है ये सीखने के लिए हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी लाजमी से प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिला तख़ीर मिलती रहे। So without wasting any time let get started. तो डेटा सेट schema markup को अपने वेबसाइट के Pages के अंदर ऐड करने के लिए आपने इस स्क्रिप्ट कोड को एडिट करना है। ये मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। और अगर आप डेटा सेट schema markup का कोई बाय डिफ़ॉल्ट बना हुआ कोड देखना चाह रहे हैं तो ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके अलावा कोई भी ऐसी वेबसाइट नहीं है जो कि आपको डेटा सेट schema markup का कोड प्रोवाइड कर रही हो। ये मैंने जो डाटा सेट यहाँ पे आपके सामने तैयार किया हुआ है गूगल की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है और इसके अंदर चंद एक कस्टमाइजेशंस की हैं। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले इसकी टाइप के अंदर इसको ऐसे डेटा सेट रहने देना है और यहाँ पे नेम के अंदर यहाँ पे अपने एग्जाम्पल database, जो भी आपकी database है, let's suppose आप जो है ना अपने स्कूल्स के अंदर कुछ कोर्सेस लॉन्च कर रहे हैं उसकी एक शीट है तो वो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं, उसका नाम दे सकते हैं। अगर आपका अपना कोई डेली रूटीन वर्क है ऑफिस का तो उसकी एक डेटा शीट है तो वो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। यानी कि आपकी जो भी डेटा सेट होगी आगे जाके प्रैक्टिकली हम एक वेबसाइट के database टेबल को schema markup देंगे वो भी अभी आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपने अपने डेटा सेट का जो भी नाम है वो लिख देना है और उसके बाद यहाँ पे आपने उसकी एक शॉर्ट सी डिस्क्रिप्शन लिखनी है। उसके बाद जो भी उसका एक वेबसाइट के ऊपर यूआरएल होगा वो यहाँ पे आपने पेस्ट करना है और इसके बाद यहाँ पे आपने अपनी वेबसाइट या जो भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम लिख देना है, या अगर आप खुद हैं तो आप अपना नाम लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे उसका आपने फॉर्मेट मेंशन करना है, जैसे यहाँ पे सी एस वी फॉर्मेट है तो यहाँ पे आप इसको कुछ भी लिख सकते हैं, एक्सेल लिख सकते हैं या जो भी आपका फॉर्मेट है। यहाँ पे आप इसको टेक्स्ट या सी वी एस ऐसे रहने दें अगर आपका टेबल टेक्स्ट फॉर्म में है तो। उसके बाद यहाँ पे आपने अपने उस टेबल का यहाँ पे लिंक दे देना है जो कि आपने अपनी वेबसाइट के database के अंदर अपलोड किया हुआ होगा। उसके बाद यहाँ पे आप क्या करें, डेटा डाउनलोड टाइप रहने दें और यहाँ आप उसको जिस भी फॉर्मेट के अंदर डाउनलोड करवाना चाह रहे हैं वो यहाँ पे आपने मेंशन कर देना है। उसके बाद इसका जो फॉर्मेट है वो भी यहाँ पे आपने ऐसे रहने देना है और यहाँ पे आप उसका एक एग्जांपल यूआरएल जिसके अंदर आपने अपना database को मेंशन किया हुआ है उसका एक एग्जांपल यूआरएल आप यहाँ पे प्लेस कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट के उस database के रिलेटेड जो भी कीवर्ड्स हैं वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे कीवर्ड्स के अंदर database सैम्पल्स एग्जांपल्स जो भी हैं वो यहाँ पे आप इस तरीके से मेंशन कर देंगे। डेट पब्लिश, जिस भी डेट को आपने वो database अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश किया था वो यहाँ पे आप मेंशन कर देंगे। अगर उसकी कोई लाइसेंस है तो वो भी यहाँ पे आप मेंशन कर देंगे।
अगर लाइसेंस नहीं है तो यहाँ से यहाँ तक आपने इसको क्रॉस कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे आपने वर्जन, जो भी उसका वर्जन है, हमेशा जो भी database वेबसाइट्स के ऊपर लाइव होती हैं उनके वर्जन्स होते हैं, तो वो यहाँ पे आपने मेंशन करना है। और यहाँ पे उस बंदे का नाम लिखना है जिस बंदे ने इस पूरे database को आपकी वेबसाइट के ऊपर लोड किया था। और यहाँ पे आपने उसका ईयर मेंशन करना है और उस टाइटल ऑफ database जो भी आपकी उस पूरी शीट का या टेबल का टाइटल है वो यहाँ पे आपने लिखना है, पब्लिशर का नाम लिखना है और यहाँ पे आपने वर्जन्स का नाम लिखना है। स्पेटियल कवरेज के अंदर यहाँ पे आपने मेंशन करना है कि प्लेसेस वगैरह, यानी कि जो भी आपका सिटी है, जो भी आपकी लोकेशंस हैं, तो वो यहाँ पे आपने मेंशन कर देनी है। यहाँ पे आपने सिटी मेंशन कर देना है, स्टेट मेंशन कर देनी है और कंट्री मेंशन कर देनी है। तो इस तरीके से आपका डेटा सेट schema markup ये कोड पूरा रेडी हो चुका है। इसको आप मज़ीद यहाँ से कॉपी करके इनके अंदर जो जो चेंजेस आपको करवानी है वो यहाँ पे आपने अपने पास सेव रख लेनी है और ये पूरा कोड आपने चैट जीपीटी को देना है और साथ में आपने जो भी आपकी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो आपने मेंशन कर देनी है, तो चैट जीपीटी आपको इनके अंदर चेंजेस कर देगा। फर्दर आपको जैसे मैंने समझाया है तो इस तरीके से आप खुद भी इसको चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम एक डाटा सेट स्कीमा जनरेट करवाते हैं with the help of ChatGPT. यहाँ पे मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखी हुई है कि ये एक वेबसाइट है, ये पहले मैं आपको इस वेबसाइट का यूआरएल यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ कि इसके ऊपर किस तरह का database पड़ा हुआ है। यहाँ पे database पड़ा हुआ है सिक्स टू एट ईयर चिल्ड्रन का इंडिया के अंदर के कितने बच्चे स्कूल के अंदर अटेंडेंस ले रहे हैं, यानी कि स्कूल के अंदर आ रहे हैं। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें इंडिया के जो मुख्तलिफ सिटीज़ हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे नज़र आ रही होंगी। अब इसका हम एक पूरा डेटा सेट का स्कीमा तैयार करते हैं, एक टेबल के फॉर्मेट में है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये सारी चीज़ें जो है ना इसकी चैट जीपीटी को प्रोवाइड करते हैं और चैट जीपीटी हमें इसके लिए एक schema markup जनरेट करके दे देगा। तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया कि ये मेरी वेबसाइट का यूआरएल है, इस पेज के ऊपर एक टेबल पड़ा हुआ है जिसके लिए मैं schema markup जनरेट करवाना चाह रहा हूँ। नेम ऑफ द टेबल, अब टेबल का जो नाम है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, educational attendance children six to eight, ये यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। तो यहाँ पे आप देखें database का जो वर्जन है, एरिया database वर्जन 4.2.1, ये यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। उसके बाद यहाँ पे मैंने इसको बोला कि topic covered in the table are educational attendance, ये टॉपिक्स मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे इंडिकेटर्स के अंदर मैंने बताया इसको कि सिक्स टू एट, यहाँ पे अगर आप क्लिक करें इंडिकेटर्स के ऊपर तो सिक्स टू एट यहाँ पे सिलेक्टेड है, तो ये यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे मैंने इसको बोला कि database is present at the level of sub national regions and national regions, ये भी मुझे यहाँ से पता चला जब यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो national and sub national regions यहाँ पे सिलेक्ट थे, तो इसको यहाँ पे मैंने एज इट मेंशन कर दिया। उसके बाद कंट्री नेम, अब ये कंट्री क्या है, यहाँ पे इंडिया के लिए है, और आगे क्या है ईयर्स ऑल ईयर्स, तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया the country name is India and database encompass all the year. अब मैंने इसे बोला the table is available in Excel format, तो ये जो टेबल है ये एक्सेल के फॉर्मेट के अंदर है।
तो आपके पास जो भी आपकी वेबसाइट होगी, जो भी उसके टेबल का फॉर्मेट होगा, वो यहाँ पे आपने अपनी प्रॉम्प्ट के अंदर मेंशन कर देना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, please write the schema code for this page. ये यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, चैट जीपीटी के ऊपर आ जाता हूँ। चैट जीपीटी को यहाँ पे ये मैं प्रॉम्प्ट देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं कोलान लगाता हूँ, पेस्ट करता हूँ और उसके बाद दोबारा कोलान लगाता हूँ और यहाँ पे मैं इसको इंटर प्रेस करता हूँ। तो लेट्स सी, तो अब यहाँ पे ये देखें चैट जीपीटी ने पूरा एक मुझे स्कीमा कोड जनरेट करके दे दिया। इसको यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे अपने पेज के ऊपर पेस्ट करता हूँ एंड आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से इसने यहाँ पे मेंशन किया। यहाँ से ये देखिए मेरा स्क्रिप्ट तैयार हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए सारी डिटेल्स इसके अंदर डिस्क्रिप्शन भी मेंशन है और उसके बाद database भी मेंशन है और यहाँ पे सब national, national regions, regions India और उसके साथ ये देखें सारी चीज़ें यानी कि यहाँ पे मेंशन की गई हैं बाय डिफ़ॉल्ट ही। और यहाँ पे ये फॉर्मेट भी मेंशन है कि एक्सेल फॉर्मेट के अंदर है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें अटेंडेंस, ठीक है, उसके बाद अगर आपको और ज़रूरत है तो यहाँ पे आप और कॉलम वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो ये पूरा स्क्रिप्ट कोड मुझे चैट जीपीटी ने जनरेट करके दे दिया है। तो आप भी अपनी वेबसाइट के ऊपर जब भी एक ऑटोमेटेड स्कीमा जनरेट करवाना चाह रहे होते हैं चैट जीपीटी से, जो भी आपकी database के अंदर रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो आपने अपने पास सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद चैट जीपीटी को आपने वो सारी चीज़ें मेंशन कर देनी है और नीचे फिर आपने लिख देना है please write a schema code for this database. तो वो क्या करेगा कि आपको ये स्कीमा कोड जनरेट करके दे देगा। चैट जीपीटी को आप यूज़ करते हुए डेटा सेट के अलावा जितने भी schema markup हैं सब के लिए आप इस तरह से कस्टम यानी कि खुद से एक कोड जनरेट करवा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। जस्ट आपको बस आपकी जो रिक्वायर्ड चीज़ें होती हैं किसी भी स्कीमा टाइप के लिए, लेट्स सपोज अगर आप आर्टिकल के लिए schema markup जनरेट करवाना चाह रहे हैं तो उसमें आपके आर्टिकल का लिंक हो गया, आपके पास आर्टिकल का जो इमेज है फीचर इमेज उसको आपने कॉपी करना है, उसका यूआरएल आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपके आर्टिकल्स की जो एक दो हेडिंग्स हैं वो होनी चाहिए, उसके बाद आपके आर्टिकल की एक शॉर्ट सी डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए, उसके बाद उसके आथर का नाम आपको पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपने अपने पास कलेक्ट कर लेनी है और चैट जीपीटी को आपने प्रॉम्प्ट देनी है कि please write a schema code for this article. तो वो क्या करेगा कि आपको उस यूआरएल के अकॉर्डिंग आपके जो भी आपने डेटा प्रोवाइड किया होगा एक रेडीमेड स्कीमा जनरेट करके दे देगा। उस कोड को आपने कॉपी करना है और अपनी वेबसाइट के अंदर जाके उसको आपने ऐड कर देना है। सो ये थी आज की वीडियो। होप सो वेल आपको डेटा सेट schema markup तैयार करना आ चुका होगा। अगर आपकी कोई भी कन्फ्यूजन है इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आप इस schema markup को अपनी वेबसाइट के ऊपर अप्लाई करना चाह रहे हैं और आपसे अप्लाई नहीं हो रहा तो देन आप हमारी हेल्पलाइन पर कॉन्टैक्ट करें एंड इंशाल्लाह वी विल गाइड। सो ये थी आज की वीडियो। मिलता हूँ अगली वीडियो में एक प्रैक्टिकल ट्यूटोरियल के साथ। तब तक रखिएगा अपना बहुत सा ख्याल। I will see you in the next one.